आप लोगों ने maulana arshad madni का नाम सुना होगा और ये अपने बयानों के कारण जिस तरह से बयानबाजी करते हैं उसके कारण काफ़ी चर्चा में बने रहते हैं, सुर्खियों में बने रहते हैं। तो आज हम लोग maulana arshad madani के बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे और इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने देख रहे होंगे, इनकी पिक्चर आप लोगों को दिखाई दे रही होगी। अगर हम लोग maulana arshad madani के जन्म की बात करें तो 1941 में ब्रिटिश भारत में इनका जन्म हुआ था और वर्तमान में जमीयत उलेमा ए हिंद के ये अध्यक्ष हैं। और ब्रिटिश भारत जब हम लोग कहते हैं ना, तो आपको मालूम होगा कि 1947 के पहले हमारे ऊपर अंग्रेजों का शासन था, तो हम लोग ब्रिटिश के अधीन थे। और आप देखेंगे 15 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी मिली थी। उनके पिता का नाम शेखुल इस्लाम हजरत मौलाना सैयद हुसैन अहमद मदनी था। 8 फरवरी 2006 को मौलाना सैयद अरशद मदनी को उनके बड़े भाई मौलाना सैयद असद मदनी के बाद जमीयत उलेमा ए हिंद का अध्यक्ष चुना गया था। और ये संगठन आप देखिए कि मुस्लिम धर्म से जुड़ा हुआ है। अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें, इनकी एजुकेशन की बात करें, तो 6 साल की उम्र में मौलाना सैयद अरशद मदनी ने पूरे कुरान को याद किया। फिर दारुल उलूम देवबंद के नियमों के अनुसार उन्होंने 5 साल तक फारसी का अध्ययन किया और फिर 1955 में उन्होंने अरबी का अध्ययन शुरू किया। 1959 में उन्हें दारुल उलूम देवबंद में भर्ती कराया गया, यानी कि शिक्षा के लिए एडमिशन करवाया गया, ये कह लीजिए आप लोग। फिर उन्होंने 1983 में दाउरा में हदीस पूरी की। और आप देखेंगे कि उनके कुछ उल्लेखनीय शिक्षक कारी असगर अली, मौलाना सैयद फखरुद्दीन मुरादाबादी, मौलाना इजाज अली, अल्लामा मोहम्मद इब्राहिम बोलियावी, मौलाना जलील अहमद किरनवी, मौलाना अख्तर हुसैन देवबंदी, मौलाना वहीज दुम, ये इनके क्या हैं, गुरु हैं। उन्होंने सऊदी अरब के मदीना में रहते हुए कई अरब विद्वानों के साथ भी अध्ययन किया है। और arshad madani ने 1985 में बिहार के एक प्रसिद्ध शिक्षण संस्थान जामिया कासिमिया गया में शामिल होकर उन अपने करियर की शुरुआत की थी। फिर 1989 में आप देखेंगे दारुल उलूम देवबंद के शेखुल हदीस और जमीयत उलमा हिंद के तत्कालीन अध्यक्ष सैयद फखरुद्दीन के कहने पर मुदरिस के तहत जामिया कासिमिया मदरसा शाही मुराद में वो शामिल हो जाते हैं। फिर आप देखेंगे कि 1971 में मौलाना फखरुद्दीन ने उनकी शैक्षणिक योग्यता और प्रबंधन कौशल को देखते हुए उन्हें शिक्षा समिति का संयोजक और 1982 में शिक्षा का सहायक सचिव नियुक्त किया था। और उस समय मौलाना फखरुद्दीन खुद शिक्षा सचिव थे। फिर आप देखेंगे 1962 में वह दारुल उलूम देवबंद की मजलिस में शामिल हुए, जो सुरा के नियंत्रण में एक मुहद्दिद के रूप में शामिल है। और फिर आप देखेंगे 1996 से 2007 तक दारुल उलूम देवबंद के शिक्षा सचिव थे। और उनके कार्यकाल के दौरान स्मारक विभाग, क्रेट विभाग ने शुरुआती अरबी विभागों में भी अतुलनीय सफलता हासिल की। और आप देखेंगे कि वर्तमान में तिरमिजी शरीफ पढ़ा रहे हैं वो। और 2012 में रबीता आलम अल इस्लामी के सदस्य भी वो बन गए। और इनके अध्यात्म की बात करें तो जैसे ही उन्होंने अपनी शिक्षा पूरी की, उन्होंने अपनी आध्यात्मिक खोज शुरू कर दी। उनके बड़े भाई सैयद असद मदनी एक बेअत प्रतिज्ञा बन गए और उनके दिखाए मार्ग पर चलने लगे। और चूंकि उन्हें बचपन में अपने पिता सैयद हुसैन अहमद मदनी से आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त हुआ और इसलिए उन्होंने बहुत कम समय में अपना लक्ष्य प्राप्त कर लिया। एक तरह से आप कहेंगे कि मुस्लिम धर्म में भी इन्हें धर्म गुरु मानते हैं। वह 14 महीने तक आप देखेंगे कि सऊदी अरब के मदीना में रहे और मदीना आप देखते हैं कि मुस्लिमों का एक पवित्र तीर्थ स्थल माना जाता है। इस्लामी ज्ञान प्राप्त किया और दुनिया के विभिन्न देशों में उनके स्तर से देखने को मिलेंगे। इनका अगर हम लोग राजनीतिक दृष्टिकोण देखें और इसी के कारण आप देखिए इनका विरोध भी कई लोग करते हैं। वह भारत के अलगाववाद के प्रबल आलोचक थे। उनका विचार है कि भारत को इस विभाजनकारी नीति के कारण 1947 में विभाजित किया गया था। पहले आप सभी जानते हैं कि पाकिस्तान भारत का हिस्सा हुआ करता था और 1947 में पाकिस्तान भारत से अलग हो गया था और बांग्लादेश भी आप देखें पाकिस्तान का ही हिस्सा था। लेकिन आप देखते हैं कि 1971 में बांग्लादेश की आज़ादी को लेकर भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था। उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी और पाकिस्तान के दो टुकड़े कर दिए थे और जो आज के समय आप लोग बांग्लादेश देख रहे हैं ना, उसी समय बना था। फिर आप देखेंगे कि उन्होंने भारत की अखंडता की रक्षा के लिए धर्मनिरपेक्षता की शुरुआत से वकालत की है। धर्मनिरपेक्षता का मतलब होता है कि आप देखेंगे एक तरह से कि सरकार का कोई धर्म नहीं है, सब लोगों को अपने अपने धर्म मानने की स्वतंत्रता है और एक तरह से आप देखिए कि किसी के धर्म में कोई अड़चन ना डाली जाए। हमारा देश आप देखते हैं कि धर्म निरपेक्ष भी कहा जाता है और आप देखते हैं कि हमारा पंथ निरपेक्ष भी कहा जाता है। लेकिन धर्म निरपेक्ष में और पंथ निरपेक्ष में भी थोड़ा फर्क है। जो देश आप देखेंगे धर्म निरपेक्ष है, वहां आप देखेंगे कोई धर्म से उनका लेना देना नहीं रहेगा। लेकिन आप देखेंगे हमारे यहाँ कुछ छूट मिली हुई होती है।
और उनका मानना है कि 1947 में भारत का विभाजन ब्रिटिश भारत की आबादी उससे जुड़ी हिंसा के बीच धार्मिक सांप्रदायिकता बढ़ा। और उनका सुझाव है कि धर्मनिरपेक्षता एकजुट और एकजुट भारत का एकमात्र रास्ता है। और हमारे देश में आप देखते हैं विभिन्न धर्म, जाति, समुदाय को मानने वाले लोग रहते हैं। उन्होंने कहा है कि वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारत के सभी मुसलमानों के लिए स्वीकार नहीं है और मोदी के प्रति मुस्लिम शत्रुता हाल ही में नरम नहीं हुई है, क्योंकि भारतीय समाचार मीडिया में कुछ हलकों ने सुझाव दिया कि वह सवाल करते हैं क्या भारतीय मुसलमान 2002 के गुजरात दंगों को शुरू करने और निंदा करने और भारत में मुसलमानों के खिलाफ हिंसा के लिए मोदी को माफ कर सकते हैं। ये 2002 के गुजरात दंगों की बात हो रही है, जो गोधरा कांड हुआ था ना, उसके आप देखिए बाद गुजरात दंगे हुए थे। और आप लोगों ने देखा होगा कि उसमें उस समय प्रधानमंत्री जो वर्तमान में आप लोग मोदी साहब देखते हैं ना, ये गुजरात के मुख्यमंत्री हुआ करते थे, तो इन पर भी कई तरह के आरोप लगे थे। जैसे मदनी ने कहा है कि जिस समय मुसलमानों की सामूहिक हत्या हो रही थी तो नरेंद्र मोदी उस समय गुजरात के मुख्यमंत्री थे। और उन्होंने असम में national register of citizens NRC के अद्यतन की पृष्ठभूमि में समुदायों के बीच दुश्मनी को बढ़ावा देने के बयान के कारण विवाद पैदा किया और जिसके कारण राज्य में उनके खिलाफ 3 FIR भी दर्ज हुई थी। और NRC आप देखते हैं कि एक तरह से कह दिया जाता है कि ये मुस्लिमों के खिलाफ है, ऐसा आप देखते हैं कि इनके द्वारा कहा जाता है। तो यही कहानी है किसकी, maulana arshad madani की। और भी किसी इस तरह के व्यक्ति के बारे में अगर आपको जानने की दिलचस्पी है तो आप लोग जरूर उनका नाम बता सकते हैं, उनके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।